मंत्री नरेंद्र तोमर ने कृषि कानून को एक बार फिर से किसानों के हित में बताया है। कृषि मंत्री से बातचीत की हमारे सहयोगी ने, देखिए।
केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। नरेंद्र सिंह जी, जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि बंगाल के किसानों को किसान सम्मान निधि का फायदा नहीं मिल रहा है, क्या कहेंगे सर आप?
नहीं, पश्चिम बंगाल में सत्तर लाख अनुमानित किसान पीएम किसान सम्मान निधि के पात्र हैं। अगर पश्चिम बंगाल की सरकार इस स्कीम को ज्वाइन कर ले तो एक साल में 4200 करोड़ रुपया पश्चिम बंगाल के किसानों को मिल सकता है, जिससे वो आज वंचित हो रहे हैं। मैंने पूर्व में भी और कल भी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी जी को पत्र लिखकर आग्रह किया है कि वो जल्दी से जल्दी इस स्कीम को ज्वाइन करें, जिससे कि पश्चिम बंगाल के लोगों को भी इसका लाभ मिल सके।
सर, कई सारे नेता, राजनीतिक दलों के नेता किसानों के बीच में जा रहे हैं, प्रधानमंत्री जी ने कहा फोटो खिंचवाने जा रहे हैं नेता।
देखिए, स्वाभाविक रूप से जो किसान आंदोलन का स्वरूप आज मीडिया के माध्यम से देखने में आ रहा है, उसमें साफ तौर पर यह लग रहा है कि कुछ लोग जिनकी राजनीतिक जमीन खिसक गई है, उनको ये आंदोलन एक मंच के रूप में दिखाई दे रहा है और इस मंच का इस्तेमाल करके, इस नाम का इस्तेमाल करके वो अपने राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति करना चाहते हैं, जिसमें वो सफल नहीं होंगे।
आखिरी सवाल सर, कितना बड़ा फैसला है सर ये किसान सम्मान निधि का, किसानों को इससे कितनी राहत मिलती है?
ये दुनिया की किसानी के क्षेत्र में सबसे बड़ी स्कीम है। देश के लगभग साढ़े दस करोड़ किसानों को अभी तक छियानवे हजार करोड़ रुपया उनके बैंक अकाउंट में भेजा जा चुका है। एक वर्ष में पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए का बजट प्रावधान है और उस प्रावधान के माध्यम से इस स्कीम को संचालित किया जा रहा है और छोटे मझोले गरीब किसान को इस स्कीम का बहुत फायदा है। आज प्रधानमंत्री जी के कार्यक्रम में भी आप सब लोगों ने अनुभव किया होगा, जिन्होंने इस पीएम kisan samman nidhi के बारे में अपना अनुभव पूरे देश के सामने रखा।
ये थे केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, जिनका कहना है कि बहुत बड़ी योजना है किसान सम्मान निधि, जो देश ही नहीं दुनिया की सबसे बड़ी योजना है किसानों के भले के लिए। कैमरामैन प्रमोद दास के साथ संजय शर्मा, इंडिया न्यूज दिल्ली।